हेलो फ्रेंड्स, जो भारतीय वायुसेना airforce से apprentice करना चाहता है, अपनी जॉब को श्योर करना चाहता है, उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी। वीडियो में लास्ट तक बने रहना एवं संपूर्ण जानकारी दी जाएगी कि इसमें कौन से डिपार्टमेंट से कितनी सीट है और कब फॉर्म भरने की लास्ट तारीख रहेगी। कंप्लीट जानकारी आपको दी जा रही है, वीडियो में लास्ट तक बने रहना। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें आपको बताया जा रहा है कि एप्लीकेशन है वो फिल करने की डेट थी वो 19 दिसंबर 2022 से और लास्ट क्लोजिंग डेट है वो 5 जनवरी 2023 आपकी रहने वाली है। इसमें आपको डॉक्यूमेंट है वो साइड पे अपलोड करने हैं, वो दसवीं पास का सर्टिफिकेट, बारहवीं पास का सर्टिफिकेट और आईटीआई पास का सर्टिफिकेट। इसके साथ ही आपका रंगीन पासपोर्ट साइज फ़ोटो जो कि 50 केबी का होना चाहिए और कैंडिडेट का सिग्नेचर और written and practical exam on respective trades conducted of a part selection procedure at air force station Ojhar, जहां पे आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा, वो कि कंडक्ट कराया जाएगा वो airforce स्टेशन ओझर में करवाया जाएगा। इसके बाद कैंडिडेट के कैंडिडेट से एक वैलिड आईडी प्रूफ लिया जाएगा। इसके साथ ही रिजर्वेशन रहने वाला है वो apprentice में 1961 के एक्ट के तहत रहने वाला है। अब आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूँ कि जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट है उनकी एज 14 से 21 साल का होना चाहिए 1 अप्रैल 2023 को। ओबीसी का कैंडिडेट है वो 14 साल से 24 साल का, एससी कैटेगरी का है वो 14 साल से 26 साल का और हाइट मिनिमम एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर, वज़न है वो 25.4 केजी रहने वाला है। और अब आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता देता हूँ कि कैंडिडेट है वो दसवीं में मिनिमम 50 परसेंट, आईटीआई में पैंसठ परसेंट और का एग्रीगेट रहना चाहिए। अब आप सीट देख सकते हो कि मैकेनिस्ट की सीट है तीन सीट, सीट मेटल की पंद्रह सीट, वेल्डर की चार सीट, मैकेनिक रेडियो ऑपरेटर की तेरह सीट, कारपेंटर की।
इलेक्ट्रीशियन एयरक्राफ्ट की तैंतीस सीटें, फिटर से जो अड़तीस सीटें हैं। अब इसमें लास्ट डेट जो कि सबमिशन की एप्लीकेशन की है वो पाँच जनवरी रहने वाली है। रिटन एंड प्रैक्टिकल एग्ज़ाम रहने वाला है वो आपका छब्बीस फरवरी तेईस व एक मार्च 2023 को रहने वाला है। और मेरिट लिस्ट आएगी वो तीन मार्च को आने वाली है। कोर्स कमांडेंट।